Students, welcome! आज दी ही वीडियो देविच असी Understanding the Self जेड़े बच्चे बेएड समेस्टर 4th रे विच ने जा जेड़े बच्चे B.A.B.A.D. B.A.C.B.A.D. कारहें 4 रियर कोरसा जड़ा समेस्टर 8 उननव विद्यारथियां देली है ये प्रीवियर्स येर था ही पेपपर है जी मैं के तो उन्हों पते है के तो आडाई जेडा पेपपर है डेड़ कंटे था है ते मैक्सिमम माक्स थर्टी फाइव ने हुने दे विच तेने सेक्शन दिते हूंगे A, B, and C A, B दे विच दो-दो long question दिते हूंगे जेड़े के 10-10 number देने ते उसी 2-1 दे विच्चों एक-एक question ही attempt करना है ते C section दे विच पांच शॉट नोर दिते हूंगे ते तिंते number देने ते सारा ही तुसीने इन्हों attempt करना है Now section A दे विच तुसी first question देख रहे हूं Discuss the role of agents, of socialization in the development of self Self दी development दे विच जेड़े agents ने socialization दे ओधा जेड़ा role आओ तुसीने discuss करना है Second question है Difference है थे Difference between person and identity and write in detail about the determinants in the formation of a person हुन व्यक्ती ते पचान दे विचे तुसीने difference दसना है कि यह अंतर है ते एक व्यक्ती दे निर्मान दे विचे जेड़े determinants ने उना दी की पोमिका होंगी है Now section B Elaborate the role of school in the development of humanistic identity जेड़े humanistic identity है ओधे विकास दे विचे ओधे development दे विचे school दा की रोल है तो तुसीने discuss करना है सारे points दे विचे ही लिखने ने दुसीने Points नों फिर explain करना है Next explain दा constructive role of education in peaceful living Peaceful living दे विचे जेड़े education है ओधा constructive role लिखोंगी यह विर जे points दे विचे ही लिखोंगी Now section C एदे विचे 5 questions ने ते 5 दे 5 compulsory ने First जेड़ा short note है होया Community and Socialization Means community दे socialization की होंदा तुसीन इदे बारे लिखना है कि community की होंदी है ते socialization की है तो दे विचे community दे चरह के socialization किद्धा होंदी है Second question है Influence of peer group on identity formation Identity formation दे उपर जेड़ा peer group है मिन्ज नाल दे साथी ने उननार की influence पहनदा की परवा पहनदा Influence of media masses on identity formation Identity formation दे उपर जेड़े media message होंदे ने उननारा की influence होंदा है यह तुसी सारे ही कोशिश करनी है कि headings लिखके ही explain करूं अगर तुसी paragraph लिख दे हो ता जेड़ा paper चेक करने वाला होंदा है वदिया टांग दे नाल थोड़े paper नो नहीं लेगा क्योंकि heading दे विच्छों जड़े गाला हो छेती clear हो जन दिया है schooling as a process of identity formation schooling identity formation दे process दे विच्छ की में जेड़ा अपना role अहो प्ले कर दिया है next critical pedagogy in peaceful living peaceful living दे विच्छ जेड़ी critical pedagogy है अलाउचनात्मक अध्यापकी same paper नो तुसी रज़े पंजाबी दे विच्छ देख रहे हो ते दोवां section दे विच्छ जड़े पहले A ते B ने कोई की question करना है ते C ये जड़ा सारा ही compulsory है पाग A दे विच्छ सवय दे विकास विच्छ समाजी करन दे एजन्टां दी पूमिका दी चर्च करो मिच्छ जड़ा self development दे सी गाल करदनों दे विच्छ शोचलाइजेशन दे जड़े एजन्ट्स ने उनना दा की रोल है की पूमिका हो तुसी ने दसनी है नेक्स है व्यक्ति दे पचान दे विच अंतर दस हो पहला तुसी ने व्यक्ति दे पचान दे विच अंतर दसना है अतेक व्यक्ति दे निर्मान दे निर्मान दे निर्नायका वारे विस्थार विच लिखो मिन्स एक व्यक्ति दे जड़े formation हों दी है उदे विच केड़े गेड़े डिटर्मिनेंट्स ने अपना रोल प्ले कर देने उन्ना मरे लिखना हैं पाग B मानवाद दी पछान विच स्कूल दी पोमिका दी व्याख्या करो स्कूल दा रोल तुसी ने थे लिखना है ये भी सारा हेडिंग्स दे विच लिखके एक्स्प्लेन करने शांत मही जीवन विच सिख्या दी निर्मान शील पोमिका दी व्याख्या करो ये विच भी तुसी हेडिंग्स लिखके के जड़े एजुकेशन है वो कि में अपने जड़ा कंस्ट्रक्टिव रोल अहो प्ले कर दी है उनननों लिखके एक्स्प्लेन करना है नव शॉर्ट नोट्स समदायते समाजी करन इदे वारे तुस लिखना है पचान निर्मान ते कुलीन गुरुप दा परवाव पचान निर्मान ते मीडिया संदेशां दा परवाव जड़े मीडिया दे विच्चे मैसेज हुन देने उनना दा अडेंटिटी फॉर्मेशन दे उपर की इफ इंफ्लूएंस पेंदे पचान बंद तर्दी के परकिर्या दे तौर ते स्कूल पर बंद फिर शांत मैं जीवन विच अलोच नातमक अध्यापकी दियर स्टूडन्स में मीड कर दें के वीडियो तो अडिसारें दिली हैलफुल रहेगी थैंक यू